Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because आज हम बात करने वाले हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की तरफ से आई हुई लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में, जहां पे आपकी प्योरली ये Work From Home job रहने वाली है। कोई फ़ी पे नहीं करनी है, कोई इन्वेस्टमेंट आपके यहाँ पर नहीं रहने वाली है। और ये जो जॉब अपडेट आ चुका है आधार कार्ड की तरफ से आ चुका है, जहाँ पे एज अ फ्रेशर आपकी इसमें हायरिंग होने वाली है। आप किसी भी एज ग्रुप में आते हैं अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। सैलरी की भी अगर मैं बात करूं up to thirty thousand in hand आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आ चुकी है। आप में से इसके लिए हर कोई एलिजिबल है, हर कोई अप्लाई कर सकता है because आपकी ये प्योरली रिमोट जॉब रहने वाली है। मतलब आप किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं, घर से बैठकर आप इसमें वर्क कर सकते हैं और अच्छी इनकम आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। फिक्स सैलरी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की जाने वाली है। इसमें बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलने वाले हैं। आप सब जानते हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में एंट्री लेने का क्या प्रोसीजर होता है, या तो उनकी वैकेंसीज आती या तो आपको अपना एग्जाम क्लियर करना होता है, उसके बाद आपकी सिलेक्शन होती है। लेकिन अब आधार कार्ड आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है डायरेक्ट हायरिंग की, वो भी एज अ फ्रेशर। कोई एग्जाम आपका इसमें नहीं है, कोई फ़ी नहीं है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। आप फ्रेशर हैं, आप में से इसमें हर कोई एलिजिबल है, हर कोई अप्लाई कर सकता है, मेल एंड फीमेल दोनों ही। हर चीज़ को हम डिटेल में ऑफिशियल साइट पर चलकर ही क्लियर करेंगे, क्या जॉब अपडेट आ चुका है, कब से कब तक किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, ध्यान से समझ लेना क्योंकि गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए आ चुकी है as a fresher government department में as a work from home job opportunity के लिए। तो हर चीज़ को डिटेल में कवर करेंगे और आपने भी वीडियो को ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारी डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clori.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया ही गया है। इसके अलावा आप किस लोकेशन से इस वीडियो को देख रहे हैं, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, अभी जाकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी लोकेशन की वैकेंसीज को भी हम कवर कर पाए। और सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर देना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। तो बात करें हम आधार कार्ड की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जो कि आपके लिए work from home job opportunity रहने वाली है। विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आपके बाद में परमानेंट ये जॉब रहने वाली है। तो प्रोसीजर आप पहले समझो, प्रोसीजर इसमें क्या रहने वाला है। एज अ फ्रेशर आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है, I don't think आपको इसको मिस करना चाहिए, अप्लाई इसके लिए ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ पे प्रोसीजर क्या रहने वाला है, पहले आपकी इसमें सिक्स मंथ की इंटर्नशिप रहने वाली है, उसके बाद प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उसके बाद आपके यहाँ पे परमानेंट जॉब हो सकती है। तो काफ़ी अच्छी प्रोसीजर आपके लिए ये रहने वाला है। और इसमें आपका अगर डोमेन की बात करें U I D A I A I आपका डोमेन रहेगा। आधार कार्ड की तरफ से वैकेंसीज आई हुई है, तो इसमें आपकी प्योरली रिमोट जॉब रहने वाली है और सैलरी भी इसमें दो तरीके से रहने वाली है। मतलब क्या है कि इसमें लोकेशन का कोई बैरियर नहीं है। आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन, किसी भी इंडिया के कोने में रहते हैं, आप इसको वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं। कंडीशन क्या है कि अगर आप किसी भी लोकेशन से इसको वर्क कर रहे हैं, आपको स्टार्टिंग जो सैलरी है इन हैंड फिफ्टीन थाउजेंड आपकी रहने वाली है, ठीक है। इसके अलावा बाद में आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उसके बाद आपकी इसमें परमानेंट जॉब अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, जिसमें आपको पता है आपको एज ए गवर्नमेंट एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहते हैं। अब ये फिफ्टीन थाउजेंड है, अब आप सोच रहे हो कि मैंने आपको अप टू थर्टी थाउजेंड बोला है, वो क्यों बोला है? इन्होंने यहाँ क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि अगर आप इस जॉब को, क्योंकि इनका जो बैंगलोर में है हेड ऑफिस, अगर आप बैंगलोर से इसको जॉब को कर रहे हैं, इनके ऑफिस से कर रहे हैं, मतलब आप वर्क फ्रॉम ऑफिस अगर कर रहे हैं तो आपको थर्टी थाउजेंड स्टार्टिंग सैलरी इसमें मिलने वाली है। क्लियरली इन्होंने यहाँ पर डिस्क्राइब किया हुआ है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अपने घर से करना चाहते हैं, रिमोट करना चाहते हैं तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड मिलेगा। अगर आप इनके ऑफिस में रिलोकेट होते हैं तो आपको थर्टी थाउजेंड सैलरी इसमें मिलने वाली है। एग्ज़ाम कोई नहीं है, फ़ी कोई नहीं है, डायरेक्ट आपकी इसमें हायरिंग होने वाली है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आ चुकी है, डायरेक्ट आपकी इसमें शॉर्ट लिस्टिंग होने वाली है, सिर्फ आपके सीवी के बेसिस पे और जो फॉर्म आपको फिल करना है उसके बेसिस पे। इसलिए बोल रही हूँ, जब मैं आपको अप्लाई करना बताऊंगी आपने ध्यान से समझना है, क्योंकि शॉर्ट लिस्टिंग आपकी उसी पे होने वाली है, तो आप इस चीज़ को लाइटली मत लेना। जैसे आपको बताऊंगी वैसे ही आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। अब मैं आपको इनकी ऑफिशियल साइट पर लेके चलती हूँ, वहाँ पर चलकर हर चीज़ डिटेल में कवर करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, क्या प्रोसीजर रहने वाला है, सैलरी मैं आपको विद प्रूफ दिखाने वाली हूँ किसको कितनी मिलने वाली है, इसी के साथ आपको अप्लाई कैसे करना है वो भी आपको ध्यान से समझना है। ये वाला इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एप्लीकेशन फॉर्म फॉर इंटर्नशिप। यहाँ पे आप दो तरह के लिंक देख पा रहे हैं। पहला जो है इनकी ईमेल आईडी का है, इसका क्या बेनिफिट आपको रहने वाला है, इससे आपको क्या करना है वो आगे मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले आपको सेकंड लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा जो आप देख पा रहे हैं। ये वाला, ये वाला जो सेकंड लिंक है आपको पहले उस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आपने इस लिंक पे क्लिक किया, आप, आपके सामने ये पीडीएफ ओपन हो जाएगी, सारी की सारी एलिजिबिलिटी जो उन्होंने मेंशन यहाँ पर की हुई है। आप स्टार्टिंग से यहाँ पे देख पा रहे हैं unique identification authority of India, मतलब U I D A I की तरफ से अपडेट ये आया हुआ है, इंटर्नशिप स्कीम 2022। यहाँ से आप सारी चीज़ें रीड कर सकते हैं, क्या इनका पर्पज़ है, about U I D A I, U I D A I किस तरीके से वर्क कर सकता है आप सब जानते हैं। आपको एक यूनिक आईडी यहाँ से मिल जाती है, आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंगली कोई चीज़ें चेंजेस करवाना चाहते हैं वो यहाँ से आप कर सकते हैं। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, ऑब्जेक्टिव में आप सारी चीज़ें यहाँ पे रीड कर सकते हैं। हम आ चुके हैं हम एलिजिबिलिटी पर।
एलिजिबिलिटी की सबसे पहली कंडीशन ये है कि only Indian citizens are eligible to apply, मतलब इंडियन सिटीजन्स आप हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर कंप्लीट एलिजिबिलिटी की बात करें, दो से तीन टाइप की है। पहली, अगर आप अपनी ग्रेजुएशन के थर्ड या फोर्थ ईयर में हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले सेमेस्टर में अगर आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स आए हुए हैं। इसी के साथ वो कैंडिडेट जिन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली हुई है विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स, वो भी इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने ये भी मेंशन किया, अगर ऐसे कैंडिडेट जो मास्टर्स डिग्री कर रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट ईयर में है, तो उनके भी वो भी अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट मार्क्स थे तो उसके अकॉर्डिंग भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मतलब क्या है कि यहाँ फाइनल ये भी एलिजिबल है। अगर किसी की ऐसी कोई डिग्री है जिसमें थर्ड और फोर्थ ईयर दोनों है तो आप दोनों ही एलिजिबल है, चाहे आप थर्ड ईयर में है चाहे फोर्थ ईयर में है, दोनों इसके लिए एलिजिबल रहने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने प्लेस ऑफ इंटर्नशिप में हर चीज़ मेंशन की हुई है। मैंने आपको जो पहले ही बताया, अगर वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे हैं तो बैंगलोर आपकी रहेगी, घर से करना है तो आप किसी भी कोने में रहते हैं आप इसमें कर सकते हैं। अगर कोई ऐसे कैंडिडेट है जो बीटेक जिन्होंने की हुई है, ठीक है, और टेक्निकल में है, इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है जो मैंने आपको बताया, अगर वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे हैं थर्टी थाउजेंड, तो यहाँ पे देखिए क्लियरली मेंशन किया, अगर आप रिमोट कर रहे हैं तो फिफ्टीन थाउजेंड आपकी पर मंथ सैलरी इसमें रहने वाली है। इसी के साथ एमटेक वालों के लिए फोर्टी थाउजेंड है अगर वो वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे हैं, और रिमोट अगर कर रहे हैं उनके लिए ट्वेंटी थाउजेंड इन हैंड इसमें रहने वाली है। उसी के साथ यहाँ पर एमबीए वालों की अगर बात करें, वो अगर वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे हैं फोर्टी थाउजेंड है, घर से कर रहे हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड आपकी रहने वाली है। इसी के साथ जो अल-, अलग अलग ग्रेजुएट कैंडिडेट है उनके लिए thirty thousand work from office है और फिफ्टीन थाउजेंड आपकी घर से ही रहने वाली है। और पीएचडी कैंडिडेट अगर अप्लाई कर रहे हैं वर्क फ्रॉम ऑफिस उनकी फिफ्टी थाउजेंड है और work from home twenty five thousand आपकी इसमें रहने वाली है। तो एग्ज़ाम आपका इसमें कोई भी नहीं होने वाला है, इनकी एक टीम बैठेगी, उसके उसी के बिहाफ पर आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होने वाली है। उसके बाद आपको इसमें इनवाइट किया जाएगा, या तो आपकी इसमें वर्चुअल इंटरव्यू होने वाली है या आपकी वॉक इन होने वाली है। अगर वॉक इन होगी तो टी ए डी ए कोई आपको पे नहीं किया जाने वाला है। अगर आप फ्रेशर अप्लाई ज़रूर करना। अब बात आती है अप्लाई कैसे करना है, तो स्टार्टिंग में आपने देखा होगा मैंने आपको ये इंटरफेस जो सबसे पहले ओपन हुआ था, यहाँ पे इन्होंने अपनी एक ईमेल आईडी दी हुई है। ईमेल आईडी पर आपको अपना फॉर्म सेंड करना होगा। कौन सा फॉर्म सेंड करना है वो भी बता देती हूँ। जब आपने सेकंड लिंक पर अगेन क्लिक किया तो आपके सामने यहाँ पर एम एस वर्ड में ये इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे एनेक्शर ए आप देख पा रहे हैं। इस एनेक्शर ए को आपको पहले डाउनलोड करना है। जब आप डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद आप इसको एडिट कर पाएंगे।
आपका name, contact number, father name, qualification क्या है, जो जो डिटेल्स आपसे मांगी जा रही है, कब कब आपने अपनी पास आउट की हुई है। तो यहाँ पे अगर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, अगर इनकी साइट पे रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन हो रही है, वो आप यहाँ पे मेंशन इसमें कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप यहाँ से फिल करके जो ईमेल आईडी मैंने आपको बताई है उसी ईमेल आईडी पर बस आपको इस फॉर्म को फिल करके सेंड कर देना है, क्योंकि आपकी ये जो सारी हायरिंग है ये आपकी सिर्फ फॉर्म के बेसिस पे होने वाली है। और साथ में अपना सीवी भी आपको ज़रूर से अटैच कर देना है। शॉर्ट लिस्टिंग उसी पे आपकी डिपेंड करती है, तो सारी चीज़ें एक्यूरेट आपको फिल करके ही इनको ईमेल करना होगा। बाकी आपको कोई भी डाउट है या कुछ भी समझ नहीं आया, आप झिझकना मत, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करूंगी। और चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.